जय माता दी दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने पसंदीदा चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया करो। कल का जो रिजल्ट था एक बार उस पर बात कर लेते हैं। दिल्ली बाज़ार 33 के साथ रहा, फरीदाबाद में अट्ठावन खुला है, गाज़ियाबाद में 77 खुला है, गली में 20 खुला है और disawar ने एक बार फिर छियासठ खोल दिया है। कल मैं आपके लिए वीडियो नहीं बना पाया, थोड़ा सा व्यस्त था अपनी निजी ज़िंदगी में। मुझे दिखा खेल तो मैंने आपके लिए एक खेल अपडेट किया था दिल्ली बाज़ार से पहले कि भैया ज़ीरो के चांस काफ़ी अच्छे बन रहे हैं, ज़ीरो दोबारा से खुल सकती है और ज़ीरो का अंक ही आपके लिए अनकट तरीके से काम कर सकता है। इसके अलावा वहाँ पर एक जोड़ी दी गई थी टेलीग्राम पर कि भैया आपको टेलीग्राम पर तीन चार जोड़ियों में अट्ठावन भी बताई थी कि अट्ठावन खुलने के चांस बन रहे हैं। राम जी की खूब कृपा बरसी, शुरुआत में ही फरीदाबाद ने अट्ठावन खोल दी, जिससे कि ढेर सारे भाइयों को फ़ायदा हुआ है। काफ़ी लोगों के चेहरे पे मुस्कान आई कि बाबा जी कुछ अपडेट लेके आए और हमारे लिए सफलताएं खुलकर आई हैं। मैं आपसे हमेशा एक ही बात कहता हूं कि जब कभी अपडेट बनता है तो अपडेट करने में मज़ा आता है, आपके लिए काम करने में मज़ा आता है। अगर अपडेट नहीं बन रहा तो ज़बरदस्ती के फिर से दो चार जोड़ी बढ़ा दो, यहाँ कर दो, वो कर दो, मैं उन सब चीज़ों में विश्वास नहीं करता। इसीलिए मैं आप सभी से कहता हूँ कि अगर आप मेरे साथ जुड़े हैं तो जुड़े रहिए, क्योंकि जब मेरे पास आपके लिए कुछ बनेगा तो मैं आपके साथ उस अंक को साझा करूंगा, उस जोड़ी को साझा करूंगा, मेरे विचारों को साझा करूंगा। ज़ीरो खुली, एक दफ़ा खुली, बीस के रूप में खुली, ज़ीरो यहाँ पर पास है। अब ये ज़ीरो पास क्यों है? क्योंकि जब आप मेरे अंकों पर विश्वास दिखाते हो, मेरे अंकों पे लगातार गेम बाय गेम चलते रहते हो कि यार बाबा जी ने बताया तो कहीं ना कहीं काम तो बन सकता है, तो जब आप यहाँ फेल हुए, यहाँ फेल हुए, यहाँ फेल हुए, आपने देखा गली में ज़ीरो चल बनना बन डबल ज़ीरो के ऊपर बन सकती है, आपने देखा डबल ज़ीरो के ऊपर ज़ीरो खुल गई, राम जी ने खूब कृपा कर दी। तो यही कृपा राम जी करते रहते हैं। बस राम जी भी देखते हैं कि धैर्य किस में है, सब्र किसके अंदर है, किसको देना चाहिए, किससे ले लेना चाहिए। यही खेल का नियम है और यही प्रकृति का भी नियम है। धैर्य बनाए रखोगे, चीज़ें आपके पास अपने आप ऑटोमेटिक तरीके से आ जाएंगी। अब यहाँ से आज के लिए क्या कुछ बेहतरीन अंक गणित रह सकता है, तो भैया नया हफ्ता शुरू हुआ है, सोमवार का दिन है, तो नया हफ्ता, नई उम्मीदें, 19 तारीख क्या कुछ लेकर आने वाली है। तो मेरे हिसाब से सबसे पहला अंक जो रहना चाहिए उसमें आप छः पे विश्वास करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप विश्वास करेंगे पाँच पे ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप विश्वास करेंगे सात पे आपको सफलताएं मिल सकती हैं। अगर आप विश्वास करेंगे आठ पे तो भी आपके चांस अच्छे बनेंगे। अगर आप विश्वास करोगे चार पर और नौ पर, तब भी आप अपने आप को जीत की तरफ अग्रसर कर सकते हो, जीत की तरफ लेकर जा सकते हो। ये कहता है क्रॉसिंग का अंक गणित। अब जो भी भाई क्रॉसिंग नहीं खेलते, सिर्फ और सिर्फ अंकों की पहचान करना या फिर अंकों का खेल समझना चाहते हैं, उनके लिए बता दूं, ये छियासठ छः के रूप में कोई और दूसरी जोड़ी देने वाली है, चांसेस काफ़ी अच्छे हैं। पंजा पिछली बार दो बार छियासठ आप disawar में जाके देख लो, उसके बाद देख लेना कि कंपनी ने बाकी घड़ियों में पंजा खोला है, तो पंजा खुलने के समीकरण काफ़ी अच्छे रहेंगे। सतहत्तर, अट्ठावन, छियासठ, बीस, तैंतीस एक तरफ इशारा कर रही है कि भैया सत्ता, अट्ठा, चौवा, नहला खुलने के चांस बनेंगे। ये जो भी जोड़ियां आपके सामने खुली हैं, खेल कहीं ना कहीं इन्हीं के संकेतों से निकल कर आता है। जब हम आपके लिए वीडियो बनाते हैं, चीज़ें आपके लिए निकालते हैं, तो संकेत यहीं से लेता हूँ, कहीं बाहर से नहीं लाता, संकेत यहीं से आते हैं। और जब अपडेट करता हूँ तो संकेत कहाँ से आते हैं? जब जोड़ियाँ नई खुलनी शुरू होती हैं। दिल्ली बाज़ार ने ऐसा कुछ खोल दिया कि जिसके बाद मेरे पास ऐसा कोई रामबाण है जिससे मैं आप सभी के लिए कुछ बढ़िया औषधि तैयार कर सकूँ या कुछ बढ़िया आपके लिए चीज़ें बनाकर दे सकूं, तो उसे अपडेट कह देते हैं। अब यही चीज़ें हैं, जो समझता है, जो सुनता है, वो हमेशा फ़ायदे में रहता है, आराम से खेलता है, अच्छा खेल दिखाता है, तो उसे जीत भी अच्छी मिलती है। और जो सिर्फ और सिर्फ आता है, देखता है, अच्छा ये है, चलो आजमाते हैं, तो थोड़ा सा वो कहीं ना कहीं नुकसान के गर्त में घुस सकता है। क्योंकि जब तक आपको चीज़ों के बारे में पता ही नहीं होगा, आपको पता ही नहीं है कि सब्जी बनानी कैसे है, जब आपको पता ही नहीं है कि मसाला कहाँ रखा है, मिर्च कहाँ रखी है, आपके नमक कहाँ रखे है, तो आप बढ़िया से सब्जी बना ही नहीं पाओगे। आपने सब्जी चढ़ा दी है, अब आप मसाला ढूंढ रहे हो, मसाला मिल गया, अब आप नमक ढूंढ रहे हो, उसके बाद आप धनिया काट रहे हो, धनिया ढूंढ रहे हो, तो चीज़ें आपसे थोड़ी सी दूर हो जाएंगी। वहीं अगर आपको सारी चीज़ों का पता हो ना कि भैया अब सब्जी मैंने चढ़ा दी, अब यहाँ से ये ये वाले मसाले डलेंगे, ये मेरी तैयारी पूरी है। आप जब खड़े होकर सब्जी बनाओगे तो आपको देखने को मिलेगा कि सब्जी टाइम कम लेगी, स्वाद भी अच्छी बनेगी। तो आप इन सब चीज़ों से उदाहरण होते हैं। मैं कोई वेटर नहीं हूँ, ना मैं होटल में काम करता, ना मेरा कोई होटल है। बस उदाहरण किसी भी रूप में आ सकते हैं, उदाहरण से ही चीज़ें स्पष्ट होती हैं, वही आपको स्पष्ट तरीके से समझा भी सकती हैं, वो चीज़ें आप भूलोगे भी नहीं, इसीलिए उदाहरण दिए जाते हैं। अब यहाँ से विद लोकेशन खेल की तरफ बढ़ेंगे, फटाफट से चीज़ों को कवर करने की कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे और राम जी से प्रार्थना करेंगे, राम जी कुछ ऐसी कृपा कर देना कि मेरे लोगों का भला हो जाए। अब यहाँ से दिल्ली बाज़ार में 33 के ऊपर दो ही खेल समझ में आ रहे हैं, कहीं ना कहीं कंपनी यहाँ पर 31 को जगह दे सकती है और इसके अलावा तिरसठ पे खेल बना सकती है। ये दोनों ही खेल मजबूत हैं, दोनों ही खेल आपको जीत दिलाने में कारगर साबित हो सकते हैं। दोनों ही जोड़ियां अच्छी हैं, किस्मत आजमाने के लिए बढ़िया जोड़ी हैं। अगर आपको खुद पर विश्वास है, अगर आपको लगता है कि बाबा जी ने दोनों ही फैमिली की जोड़ियां निकाल दी है, कहीं इसमें कोई जोड़ी मिस तो नहीं है, कहीं तिग्गी मजबूत बन रही है बाबा जी की, तो मैं आपको कुछ और भी जोड़ लूँ, तो मेरे हिसाब से एक अगर अभी मेरे मन में आया तीस भी जोड़ लेना। ये यहाँ पर कंप्लीट हो गई अब गेम। अब यहाँ पर ये तीस पे तिग्गी कंप्लीट हो गई है, क्रॉसिंग में तिग्गी रखी नहीं गई है, तो भैया आप क्रॉसिंग खेलो अगर इस लोकेशन में दिल्ली बाज़ार में, तो इकतीस तेरह तिरसठ छत्तीस तीस जीरो तीन का खेल कवर कर लेना। अगर आप इस खेल को कवर कर लोगे और विद लोकेशन अगर गेम पास हो गई तो आपको ये निराशा नहीं होगी कि बाबा जी क्रॉसिंग पिट गई, विद लोकेशन गेम पास करवा दिया आपने। और अगर आप ये जोड़ियाँ खेल रहे हो, क्रॉसिंग भी खेल रहे हो, ये पिट गई और क्रॉसिंग पास हो गई, मान के चलो तिग्गी ना खुली कुछ और खुल गया, तो आपको कुछ ना कुछ मिल ही जाएगा। ये खेल के नियम है, जो खेल जहाँ पर मजबूत है वहीं पर उस पर हमें अच्छे से विचार, अच्छे से तैयारी करनी चाहिए, तभी हम जीत की तरफ बढ़ सकते हैं। अब यहाँ से फटाफट से बढ़ते हैं फरीदाबाद की ओर। तो भैया फरीदाबाद में अट्ठावन के ऊपर क्या कुछ खास होते देख सकते हैं। तो अट्ठावन के ऊपर कहीं एक समीकरण है सड़सठ का, छः पे विश्वास दिखाया है इसलिए छः की जोड़ी पहले रखी है। छः पे सात का चांस बन रहा है, चांस बन रहा है यहाँ पर एक सिंपल सा अट्ठावन पे उनसठ होते देखने का। सतहत्तर से ही सड़सठ निकाली है मैंने, अट्ठावन से मैंने उनसठ निकाली है, क्योंकि गाजियाबाद में जो भी नंबर खुलता है वो फरीदाबाद को अगले दिन कुछ ना कुछ देता है, कहीं ना कहीं समीकरण बनाता है। तो उन सब चीज़ों का ध्यान रखना ही खेल को अच्छे से समझना, अच्छे से समझाने का नियम है। दो ही जोड़ियों में अगर बात करें तो ये बेस्ट रहेगा। अगर बात करें यहाँ पर हमारे लिए लकी अंक की, तो मैं आपको पंजे पर अगर आप निर्भर करोगे, थोड़ा सा पंजे पर खेल चलाओगे तो आपको यहाँ पर कुछ अच्छा देखने को मिल सकता है। तो दो जोड़ियों में जो आपको किस्मत आजमाने के लिए, जो आपको मजबूती देने के लिए बन सकता था, वो यही रहने वाला है। अब बात कर लेंगे गाज़ियाबाद की। गाज़ियाबाद में थोड़ा सा लोगों की अपेक्षाओं से हटकर, थोड़ा सा लोगों की सोच से परे जो चीज़ें बनकर आ रही हैं वो है सतहत्तर के ऊपर इकसठ का खेल और आपका छियासठ का खेल। मेरे प्यारे दोस्तों, छियासठ disawar ने खोली हुई है, दोबारा से खुलने के चांस बन रहे हैं। मेरे एक मित्र हैं, भारत जी नाम है उनका, वो मेरी बताई जगह पर गेम खेलते हैं। दोस्तों छियासठ उनका इतना लकी नंबर है कि उन्होंने जब जब अभी छियासठ खुली है disawar में, बढ़िया बढ़िया खेली है, बढ़िया बढ़िया जीती है, क्योंकि उन्हें ये चीज़ समझ में आती है कि भैया मेरा अगर कोई लकी नंबर है, मुझे कोई अगर दो चार पाँच लाख रुपए दिलवा रहा है तो कहीं ना कहीं वो मेरे लिए भाग्यशाली है। और अगर आप इन सब चीज़ों को खुद भी अपने पर अप्लाई करोगे तो आपको भी देखने को मिलेगा कि हाँ ये चीज़ें कारगर साबित होती हैं, ये चीज़ें काम करके देती हैं। बस आपको पता होना चाहिए कि कब मुझे इसका इस्तेमाल करना है और कब मुझे इनसे अपना खेल देखते रहना है। तो यही खेल के नियम भी होते हैं। अब ये चीज़ें कौन समझता है? जब आप पक जाते हो, जब आप अच्छे से सुनते हो, सीखते हो, बार बार अपना टाइम स्पेंड करते हो एक वीडियो देखने पे कि यार बाबा जी का खेल एक बार फिर उसी ट्रिक से पास हुआ, बाबा जी ने खुद उस तरीके से खेल पास करवा दिया। तो जब आप सीख जाते हो, लिख के रख लेते हैं कई भाई कि लिख के रख लिया अपने पास और वो देखते हैं कि हाँ यार ये ट्रिक तो बाबा जी की पास होती है, तो वो फ़ायदा लेते हैं। तो यही चीज़ें हैं जो आपको अच्छे से देखनी, सुननी, समझनी चाहिए। अब यहाँ से बढ़ते हैं गली की ओर। गली में आपका 20 के ऊपर क्या कुछ बेहतरीन रह सकता है? तो 20 के ऊपर मुझे लगता है यहाँ पर आपका चौंसठ छियालीस का खेल और उनचास चौरानवे का खेल मजबूत रह सकता है, चांस बनाकर दे सकता है। चौवे पे पूर्ण विश्वास के साथ खेल बना दिया है, दुग्गी नहीं ली, जीरो नहीं लिया, सीधे चौवा लेके आया हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं चांस बन रहे हैं इस खेल के उतरने के। अगर ये जोड़ी कहीं और खुलती है तो समझ जाना कि ट्रिक काम कर गई लेकिन विद लोकेशन काम नहीं करी, क्योंकि ये ट्रिक 20 के ऊपर छियालीस चौरानवे खुलने की बनती है, 77 के ऊपर बनती है, छियासठ के ऊपर बनती है, तो इस्तेमाल में ली गई है, आपको समझाई जा रही है। अब यहाँ से अपनी आखिरी लोकेशन जो कि है disawar की, उस पर अच्छे से विस्तार से चर्चा कर लें तो भैया छियासठ के ऊपर जो खेल मजबूत बन रहा है उसमें आपका एक जोड़ी है जो कि है अड़सठ की, क्योंकि सुबह यहाँ पर जो दिन पड़ेगा, तारीख बदलेगी, वो हो जाएगी बीस तारीख। बीस तारीख का मतलब है कि यहाँ पर मंगलवार का दिन, अट्ठा मजबूत, छः लगातार कंपनी खोल रही है, बता चुका था, पहले भी समझाया था किसने कैसा इस्तेमाल किया, ये आप सबको खुद पता होगा। अगर आपने नहीं इस्तेमाल किया तो आपको ये समझना चाहिए कि बाबा जी ने अगर कुछ बताया है तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें काम करके देती हैं, कारगर साबित हो सकती हैं। तो भविष्य में अगर ऐसा ही कुछ दोबारा मौका बनेगा तो तैयार रहना पड़ेगा आपको। इसके अलावा यहाँ पर एक जोड़ी बन रही है जो कि बन रही है चौवन की। अब यहाँ पर दो खेल बन रहे हैं, मजबूत खेल बना दिए हैं, राम जी की कृपा की पूरे आसार लग रहे हैं। छः पे विश्वास दिखाऊंगा और विश्वास दिखाऊंगा अट्ठे पे, क्योंकि छः छियासठ के ऊपर खुलने के दोबारा चांस बन रहे हैं। इसके अलावा मंगलवार का दिन है तो अट्ठा खुलने के चांस बनेंगे। अड़सठ ना खुली और अट्ठा किसी और जोड़ी के साथ खुल गया तब भी मैं इतनी ही खुशी मनाऊंगा कि मैंने लोगों को पहले ही समझा दिया था कि ये चीज़ें हो सकती हैं, होने वाली हैं, चीज़ें काम कर रही हैं, चीज़ें होकर दिखा रही हैं, तो क्यों ना आप भी इसमें सम्मिलित हो जाएं, अच्छे से इसके साथ आगे बढ़ें और अपना फ़ायदा लेने की बढ़िया कोशिश करें। कोशिश करोगे तो सफलता मिलने के चांस भी अपने आप बनेंगे और सफलताएं मिलेंगी भी।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए कारगर साबित होगा, आपको कुछ समझा कर जाएगा, कुछ सिखा कर जाएगा, आपके लिए कुछ फ़ायदा लेकर आएगा। कल फिर मिलूंगा नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मेरे सभी भाइयों को मेरा राम राम, प्यार भरा नमस्कार।